Hi friends, welcome back to my channel. Guys चलिए आज बात करते हैं सिक्योरिटी क्या है, सिक्योरिटी की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो फ्रेंड्स ये वीडियो देखने के बाद आप लोग ये मत सोचिए कि ऑलरेडी ये वीडियो अपडेट दिया हो, लेकिन वो जो पहले का वीडियो था वो था सिक्योरिटी गार्ड्स की क्या जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और ये जो वीडियो है सिक्योरिटी मतलब क्या है, तो थोड़ा अंतर है दोनों में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स सिक्योरिटी का मतलब है protection of people, protection of building and kind information, उस तीनों में इंक्लूड किया जाता है। तो चलिए one by one step by step by step में आप लोग इसे शेयर करूंगी और एक्सप्लेन करूंगी, आप लोग वीडियो में बने रहे।
One step by step.
प्रोटेक्शन ऑफ पीपल, कब प्रोटेक्शन ऑफ पीपल बोला जाता है, कब होते हैं? आप देखिए, आप किसी भी प्रॉपर्टी में आप जब कर रहे हैं, जब करने के टाइम ड्यूरिंग ड्यूटी टाइम्स कोई भी झगड़ा कर रहा है और उस झगड़े को रुकवाने के लिए आप इमीडिएटली आप किसी उस डिपार्टमेंट के एच ओ डीज़ को बोल सकते हैं, या किसी कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग में काम कर रहे हैं तो लेबर की कॉन्टेक्ट को, कॉन्टेक्टर को बुला सकते हैं। बुलाकर आप उस इंसिडेंट से, इंसिडेंट को रुकवाने के लिए आप लोग ये कर सकते हैं, प्रोटेक्ट कर सकते हैं। उसको बोला जाता है प्रोटेक्शन ऑफ पीपल। नेक्स्ट आते हैं प्रोटेक्शन ऑफ प्रॉपर्टी। आप प्रॉपर्टी को कैसे प्रोटेक्शन कर सकते हैं? लाइक आप फ्लोर में राउंड्स में गए, राउंड्स में जाने के टाइम वाटर लीकेज हो रहा है, वाटर जा रहा है, मतलब ऐसे ही वेस्ट हो रहा है, आप इमीडिएटली किसी प्लम्बर को या किसी इंजीनियरिंग को, मेंटेनेंस को बुलाकर इमीडिएटली रेटिफाई कर सकते हैं। यह है प्रोटेक्ट ऑफ प्रॉपर्टी। और दूसरे तरफ भी हो सकते हैं, आप छोटे राउंड्स में गए, छोटे खाटे जस्ट इलेक्ट्रॉनिक शॉर्ट सर्किट हुआ, आप एक्सटिंग्विशर से उसको बुझाकर भी प्रॉपर्टी को सेफ्टी कर सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट आते हैं काइंड इंफॉर्मेशन। इंफॉर्मेशन कैसे आप ये कर सकते हैं? देखिए, हर प्रॉपर्टी का अलग-अलग रूल्स रेगुलेशन होती है। आपकी प्रॉपर्टी में पेन ड्राइव वगैरह ये सब अलाउ नहीं होते। क्यों अलाउ नहीं होते? ताकि दूसरे कोई भी दूसरे प्रॉपर्टी से अगर आपकी प्रॉपर्टी का जो इंफॉर्मेशन होती है वो इंफॉर्मेशन लेकर ना जा सके, इसलिए प्रोटेक्ट कर रहे हैं। उसको बोला जाता है प्रोटेक्शन ऑफ इंफॉर्मेशन। सिक्योरिटी का मतलब वही है, protection of property, protection of people और इंफॉर्मेशन। बाद में जो आते हैं यह है जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी। उसके बाद आते हैं जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी। आप जिस जगह में आप जाकर ज्वाइन करेंगे उसके अनुसार, उस प्रॉपर्टी के अनुसार आपको ड्यूटीज़ दिया जाएगा, आपको रूल्स रेगुलेशन दिया जाएगा, उसको आपको निभाना है। यह है job responsibility. Job responsibility already video में अपडेट दिया था, तब भी मैं बता रहा हूँ। सिक्योरिटी का job responsibility access controlling, observation and reporting and traffic control, CCTV information, ये सब जो होते हैं। ऑब्जर्वेशन रिपोर्टिंग मतलब आपको ऑलवेज ड्यूटी टाइम में ऑब्जर्व करना है, आपको ऑब्जर्व करके कुछ सस्पिशियस कुछ भी ऐसे आपको लगे इमीडिएटली आपके इंचार्ज के साथ संपर्क करना चाहिए और बताना चाहिए, जो भी इंचार्ज आपके नाइट में हो या दिन में रहे। यह है ड्यूटीज़। और जो मैं पहले बोला हूँ, जो अभी इस वीडियो में बताया हूँ, यह है एक सिक्योरिटी का मेन भाग जो होते हैं मेजर, यही है सिक्योरिटी का काम जो एक सिक्योरिटी के अंदर में ये होना चाहिए।
तो गाइस वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए और ऐसे सेफ्टी रिलेटेड वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि वीडियो आपको मिल जाए नोटिफिकेशन।